हेलो फ्रेंड्स, आज फिर से एक क्लोज टेस्ट का छोटा सा पार्ट लेके मैं आपके सामने में हूं। इसके अप्रोच को देखते हैं कैसे बनाया जाता है। देखो एक बात समझना, जैसे अगर मैं इस क्लोज टेस्ट का एक, एक, एक पार्ट है बड़े क्लोज टेस्ट का, तीन क्वेश्चन आपके पास ब्लैंक स्पेस में यहां है, और अगर आप ध्यान दो तो ये तीनों ब्लैंक स्पेस एक सेंटेंस में है। सेंटेंस the से शुरू हुआ है और यहां कंट्रीज तक खत्म हुआ है। अब जैसे आप पढ़ना शुरू करोगे तो we read from life left to to right, हम लोग लेफ्ट टू राइट पढ़ते हैं, ऐसे पढ़ते हैं। अब ऐसे पढ़ने में आपका पहला ब्लैंक स्पेस the के जस्ट बाद आया, और एक नेचुरल रिएक्शन होता है कि अगर ब्लैंक स्पेस आया तो आपको भी पता है कि जब तक आपको सेंटेंस का मीनिंग नहीं आएगा तब तक आप वर्ड भरोगे नहीं। बट एक टेंडेंसी क्या होती है कि हमारी नजर ऑप्शंस पे चली जाती है, हम ऑप्शंस को देख लेते हैं, और अगर आपने ऑप्शन देखा तो जो इमीडिएट कंसर्न होता है ना इसके अगल बगल के शब्दों को, वो देख के मन करेगा वर्ड्स को भर देना। और अगर वर्ड भर गया तो वो गलत भी है तो माइंड उस चीज को ले लेता है कि तुमने क्वेश्चन नंबर वन बना लिया है, और तब तुम गलत भी बनाए हो तो कभी तुम्हारे दिमाग में दोबारा थॉट नहीं आएगा कि तुमने गलत बनाया है। अब जैसे मैं तुमको ऑप्शन दिखाऊं, the pursuit of India, the perception of India, the conversion of India, the title of India, the tribute of India. अगर मैं यहां पे एक नॉर्मल बस वहां ब्लैंक स्पेस को अगर देखूं तो मेरे को सबसे अच्छा वर्ड लग रहा है टाइटल, और वो द के साथ टाइटल ऑफ इंडिया, ऐसा बस इतने तीन वर्ड का। और ये आप याद रखेंगे क्वेश्चंस को गलत बनाने का सबसे श्योर शॉट तरीका है, जिसमें हम में से अधिकतर लोग यही तरीके को अप्लाई करते हैं। आपने सुना होगा that sentence is a meaningful collection of words. तो इस सेंटेंस का मीनिंग क्या होगा जिसके बेस पे आपको वर्ड चुनना है, वो तो जब तक यहां से लेके यहां तक आप नहीं पढ़ोगे तब तक मीनिंग तो आपको समझ में नहीं आएगा। एक दूसरा कि आपका ये जो ब्लैंक स्पेस है ये कहां लिखा हुआ है कि अगर एक ही सेंटेंस में तीन ब्लैंक स्पेस है तो मैं पहले वन को बनाऊं, फिर सेकंड को बनाऊंगा, फिर थर्ड को बनाऊंगा।
अगर तुम इसमें जो बाकी जगह पे है, देखो अगर ध्यान दो आप कि अगर तुम रीडिंग करने के समय में जब तुम्हारा टारगेट अंडरस्टैंडिंग है, तुम अगर ब्लैंक स्पेस को छोड़ के भी सेंटेंस को पढ़ते हो ना, तो सेंटेंस कभी ऐसा नहीं होता कि मीनिंगलेस होगा। तुम्हें रीडिंग और ऑप्शंस एक साथ हैंडल नहीं करना है। जब रीडिंग करना है, जिस समय में टारगेट है to understand the given meaning of the sentence, उस समय में तुम सेंटेंस को बिना ब्लैंक स्पेस देखे पूरा पढ़ने की, समझने की कोशिश करो। ब्लैंक स्पेस में नजर मत डालो, दिमाग में यह बात मत आने दो कि क्या ऑप्शन भरना है, क्योंकि याद रखना ऑप्शन एग्जामिनर का एरिया है। वो ऑप्शंस ऐसा डालता है, तुम लोगों ने देखा होगा क्लोजेस में तुम्हारा जो नॉर्मल रिएक्शन होता है कि अगर तुमको लगता है कि ये वाला वर्ड भी हो सकता है, ये वाला भी हो सकता है, ये वाला भी हो सकता है, अगर तुम्हारे दिमाग में ऐसी कोई बात आती है तो याद रखना तुमने सेंटेंस का प्रॉपर मीनिंग नहीं निकाला, तभी तुमको ऐसा महसूस हो रहा है। पहली चीज। दूसरे, तुमने कभी सोचने की कोशिश की है कि ये क्लोज का मीनिंग क्या होता है? ये क्लोज का मीनिंग एस ई वाला नहीं होता। तुम कभी अगर वो क्लोज अगर तुम यूज करते हो तो कभी जेडी नहीं लिखते हो, हमेशा ऐसे लिखते हो। इस क्लोज का मीनिंग होता है where a passage where there are blank spaces and the words, ध्यान से सुनना, words have been deleted systematically. Systematically कहने का मतलब according to the given situation of the sentence वो डिलीट किए गए हैं। यहां पे तुमको कंफ्यूजन नहीं होगा, तुमको कोई पहले का नॉलेज नहीं चाहिए, तुम बस तुमसे एग्जामिनर ये चाहता है कि तुम वहां पे सिचुएशन पे नजर डालो, ना कि शब्दों पे, सिचुएशन पे। जरा देखो, तुम ध्यान से देखना, The dash of India as an economic super, superpower is not reflected in the dash of life enjoyed by its 1.2 billion citizens. अब dash of life enjoyed by its 1.2 billion citizens according to Human Development Index, which dash India very low among 182 countries. जिसने इंडिया को 182 कंट्रीज में से बहुत नीचे जगह दिया है। अगर आप देखो तो आपके पास यहां पे रैंक्ड के अलावे और कोई वर्ड नहीं जाएगा। उसकी रैंकिंग इंडिया की इन देशों में सबसे नीचे है। आसान था, हम भर लेते उससे, और इतना ही इजी ये था तुम्हारे पास। Question number 2, quality of life. अब जरा देखो तो enjoyed by its human development index किस बात पे लोगों के किसी देश को रैंकिंग देता है, जरा देखो।
That is not a bigger one. ये दोनों क्वेश्चंस आसान थे। अब जरा इन दोनों को कि इंडिया को as an economic super power मानना, जिसमें वो दिखाई नहीं पड़ता जो यहां के लोगों का क्वालिटी ऑफ लाइफ है उसमें, और ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स ने इंडिया को 182 देशों के बीच में बहुत नीचे प्लेस किया है। अब इस सेंटेंस पे क्वेश्चन नंबर वन जो टफ था और जो मेरा टारगेट था कि तुम क्या टाइटल किसने दिया है, उपाधि मिली है कहीं पे, श्रद्धांजलि दी जा रही है, कन्वर्ट हुआ है, और परस्यूट, जरा ध्यान देना, <clears throat> गोल होता है, लक्ष्य, आप जानते हो इन दोनों में से कोई एक आएगा। एक और चीज, जब शब्द को देखो यहां पे तो ये शब्द किस वर्ड से बना है वो जरूर सोचो, डेरिवेटिव्स, क्योंकि तुम्हें आपका परसेप्शन शायद ये आपका, आप जरा देखो ये वर्ड जो बना था वो परसीव से बना है, ये वर्ड परसीव से बना है, और इसमें तुम ध्यान दो परसीव का मीनिंग मोटा मोटी वैसा ही कुछ है। तो अगर हमारा, हमारी जो धारणा है कि इंडिया की इकोनॉमिक सुपर पावर है, वो उसके क्वालिटी ऑफ लाइफ में नहीं दिखाई पड़ता। अब एक बात ध्यान रखिए, हमें ऐसा हो सकता है कि बनाने के समय मैंने देखा है language still is an, is an, is, is an area where we feel happiness when we solve things correctly. मेरा एक अपना ओपिनियन कि english एक ऐसा पार्ट है जहां पे चीजें अगर शुद्ध बनती हैं तो हमको खुशी महसूस होती है। ये खुशी हमारे मैथ में नहीं होती। मैथ में हमारी अगर दस क्वेश्चन में अगर एक आध भी गलती हो जाए तो हम बाकी के आठ पे नजर नहीं डाल, नहीं डालते, हम उन दोनों पे आखिर वो गलती हुआ कैसे। और यहीं पे हमारे पास लैंग्वेज और मैथ्स में या फिर और किसी और, और सब्जेक्ट्स में अंतर पड़ जाता है। अभी भी english उस रिस्प, वो हमारा वो रिस्पेक्ट नहीं गेन प-, गेन कर पाया है जो हमने उसको दिया है मैथ्स को। And, and how did you develop in maths? Let me ask you. Through sheer practice, through your, your, uh, persistent thinking. तुमने लगातार सोचा, शेयर प्रैक्टिस किया, तुमने लगातार प्रैक्टिस किया and you develop that way. Same चीज याद रखना, english में निपटारा मत करो, because million dollar question is कि क्या किसी पेपर के निपटारे को अगर हम निपटारा करें तो वो लड़के का सिलेक्शन होने का चांस है। You should be good in all those four sections, four sub, four, four parts of your examination. I hope. और ये बनेगा जब आप एलिमिनेशन करो, सोचो।
शायद पूरे सेंटेंस को टारगेट करके तुम्हें इसको देखना होगा। आई होप कि ये छोटा सा डिस्कशन तुम्हारे लिए थोड़ा सोचने को मजबूर करेगा, तुम और सोचना चाहोगे सेंटेंस का मीनिंग लेके। Thank you then, see you then.